नमस्कार दोस्तों अगर आपने अब तक मेरा यूटूब चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो कुपया सब्स्राइब वाले रेट बटन पे क्लिक कीजिए और नए वीडियो की जानकारी पाने के लिए घंटी वाले यानी बेल वाले आइकाउन पे क्लिक कीजिए जिससे अगर मैं बोलता हूँ कि अंकित दोड़ता है तो मैं अंकिता के लिए भी सेम वाकिया यूज नहीं कर सकता मैं यहां नहीं कह सकता कि अंकिता दोड़ता है अंकिता के लिए मैं कहूंगा अंकिता दोड़ती है क्यों क्योंकि यहां हिंदी का एक नियम है वैसे ही parts of speech के बारे में पढ़ेंगे यानि शब्द भेद तब चलिए शुरू करते हैं तो parts of speech क्या है किसी भी वाक्या के शब्दों को हम अलग-अलग भागों में बाट सकते हैं और उन भागों को मिलाके हम parts of speech बोलते हैं हर भाग एक पार्ट है आपको शायद ज्यादा समझ में नहीं आया होगा लेकिन वीडियो में आगे चलते चलते आपको समझ में आ जाएगा तो चलिए इस कवेता को ध्यान से पढ़ते हैं यह एक काफी मज़ेदार कवेता है जो मुझे इंटरनेट से मिली है और यह कवेता मुझे कहां से मिली वो आप description में देख सकते है तो इस कवेता में parts of speech का का काफी अच्छे से वर्णन किया है English में कुल आठ parts of speech है तो चलिए कवेता की पहली पंक्तिया पढ़ते हैं तो पहली दो पंक्तियों में लिखा है A noun is the name of anything, a school और garden, hoop और swing A noun is the name of anything का मतलब है कि noun किसी भी चीज़ का नाम है वैसे तो noun किसी वस्तू, व्यक्ति या जगर का नाम होता है A school और garden, hoop और swing यानी जैसे school या garden या hoop या swing वैसे तो हम noun के बारे में काफी detail में आगे पढ़ने वाले हैं चलिए अब noun के बारे में थोड़ी जानकर ही हासिल कर लेते हैं तो noun को हिंदी में संग्या कहा जाता है और noun का अर्थ जैसे मैंने बताया किसी भी चीज़ का नाम जैसे books या किताबे वैसे ही wood यानी लकडी वैसे ही school यानी विद्याल है तो अगर आपको मैंने पूछा कि screen पे आपको ये जो चित्र दिख रहा है उसे अब क्या कहेंगे तो आप कहेंगे school तो school एक इमारत का नाम है तो वह एक noun हुआ या swarm यानी जुन्ड तो ये सब उधारन है noun के और मैं चाहूंगा कि आप लोग अपनी अपनी word banks निकाल ले क्योंकि इस lecture में बहुत सारे नए शब्द सीखने वाले है और यह फायदे मन्द होगा कि आप वो सब शब्दों को उन के अर्थ के साथ लिख दे तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो आगे की पंक्तियों में लिखा है adjectives describe the kind of noun as great, small, pretty, white और brown तो adjectives describe the kind of noun का मतलब है adjectives noun के बारे में कुछ बताते है, as great यानि जैसे महान या बड़ा, small यानि छोटा, pretty यानि खुबसूरत, white यानि सफेद, या brown यानि भूरा तो चलिए adjectives के बारे में हम थोड़ा detail में पढ़ते हैं Adjective को हिंदी में vishetion कहा जाता है और उसका अर्थ है एक संग्या या एक सर्वनाम का वर्णन करने वाला शब्द चलिए कुछ उधारन देख लेते हैं आपको स्क्रीन पे जो लड़का दिख रहा है वो काफी गुस्से में लग रहा है तो हम कहेंगे he is an angry boy तो angry शब्द इस boy का कुछ वर्णन कर रहा है तो ध्यान दीजिए boy यहाँ पे एक noun है और angry उसका वर्णन कर रहा है तो angry एक vishetion है वैसे ही यहाँ तीन safe दिख रहे है एक बड़ा है दूसरा उससे भी बड़ा है तीसरा सबसे बड़ा है तो पहले वाले को कहूंगा मैं big यानि बड़ा दूसरे को कहूंगा bigger यानि पहले वाले से बड़ा और तीसरे को कहूंगा biggest यानि सबसे बड़ा अब यहां स्क्रीन पर आपको दो लड़के दिख रहे हैं एक लंबा है दूसरा छोटा है या नाटा है तो पहले वाले को मैं कहूंगा tall दूसरे वाले को कहूंगा short यहां स्क्रीन पर आपको एक bench दिख रही है जो लकड़े की बनी है तो मैं उसे कहूंगा wooden bench यानि लकड़े की bench तो wooden bench के बारे में कुछ बता रहा है तो वो हो गया एक adjective और यह puppy यह dog काफी cute लग रहा है या काफी प्यारा लग रहा है तो मैं कहूंगा cute dog तो यह जितने भी short, big, bigger, biggest, cute, wooden यह सब किसी noun का वर्णन करते हैं और इसलिए यह हो गए adjectives तो आगी की पंक्तियां Instead of nouns, the pronouns stand. Her head, his face, your house, my hand. Instead of nouns, the pronouns stand. इसका अर्थ है कि pronouns को nouns के बदले रखा जाता है Her head, यानि उसका सिर, His face, यानि उसका चहरा, Your house, यानि तुम्हारा घर, या आपका घर, My hand, यानि मेरा हाथ यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है, कि जब मैंने हर कहा था, तब मैंने हिंदी में बुला उसका और जब मैंने हिस कहा था, तब भी भी मैंने हिंदी में बुला उसका तो इन दोनों शब्दों में फरक ही ए है, कि हम हर तब लिखते हैं जब हम जिसकी बात कर रहे हैं, वह एक महिला है और हम हिस्च तब लिखते हैं, जब हम जिसकी बात कर रहे हैं, वह एक पुरुश है तो चलिए अब पroneanthen को थोड़े और डीटेल में पढ़ते हैं pronoun को Hindi में सर्वनाम कहा जाता है और संग्या के स्थान पर प्रयूक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते है यहां स्क्रीन पर आपको कुछ चित्र दिख रहे है और उनके साथ उनके pronouns भी दिख रहे है जब मैं आपको लिखे सुधारण दूंगा, तब आपको इन प्रोनाउंस के बारे में ज्याद अच्छे से समझ में आएगा तो इन वाक्यों को ध्यान से पढ़िए यहां लिखा है रमेश is my friend, यानि रमेश मेरा दोस्त है रमेश is five years old, यानि रमेश पाँच साल का है रमेश lives in Mumbai, यानि रमेश मुंबई में रहता है रीना is also my friend, यानि रीना भी मेरी एक दोस्त है रीना lives in Lucknow, यानि रीना लकनो मेरेती है तो आप अगर ये चीज़ हिंदी में बोलते हैं, तो आप क्या बोलते हैं? रमेश मेरा दोस्त है, वो पाँच साल का है, वो मुंबई में रहता है तो हिंदी में आप पहले वाक्या में रमेश बोलते हैं और आगे के वाक्यों में रमेश के बदले वो बोलते हैं वैसे ही इंग्लिश में पहले वाक्या में हम रमेश बोलते हैं और आगे के वाक्यों में रमेश को उसके प्रोनाउंस से रिप्लेस करते हैं या रमेश के बदले उसका प्रोनाउंस लिखते हैं तो चलिए अब इन वाक्यों को प्रोनाउंस की साहयता से लिखते हैं तो अब उपर दिये गए वाक्यों को प्रोनाउंस की मदद से लिखेंगे तो वाक्या कुछ इस प्रकार बनेंगे रमेश is my friend, यानि रमेश मेरा दोस्त है He is five years old, He lives in Mumbai यानि अब हमने रमेश के बदले He लिखा है क्यों? क्योंकि पुरुषों के लिए प्रोनाउं होता है He फिर रीना is also my friend, यानि रीना भी मेरी एक दोस्त है और शी लिखेंगे लिखना क्योंकि महिलाओ के लिए प्रोनाउं होता है शी तो अब हमने प्रोनाउंस के बारे में थोड़ी जानकारी ले लिए है प्रोनाउंस के बारे में हम और डीडेल में आगे पढ़ेंगे अभी आगे बढ़ते हैं वर्प्स तेल ऑफ समथिंग तो बी दन तो रीड, काउंट, सिंग, तो लाफ और रन यानि वर्प्स किसी क्रिया के बारे में बताते हैं जैसे रीड यानि पढ़ना count यानि गिनना sing यानि गाना laugh यानि हसना run यानि भागना तो चलिए verbs के बारे में थोड़ा detail में देखते हैं तो वर्ब को हिंदी में kriya कहा जाता है और जिस शब्द से कारिय का बोध हो उसे kriya कहते हैं तो चलिए कुछ उधारन देख लेते हैं तो पहला उधारन है write यानि लिखना फिर eat यानि खाना फिर walk यानि चलना play यानि खेलना या sleep यानि सोना वो भी एक kriya है वले उसमें कुछ काम नहीं करते हैं और read यानि पढ़ना तो ये जितने भी शब्द है write, eat, walk, play, sleep, read इन सबसे किसी कारिय का बोध होता है और इसलिए इन्हें वर्ब कहा जाता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं How things are done the adverbs tell As slowly, quickly, loudly or well So how things are done the adverbs tell यानि चीजे कैसे हो रही है वो adverbs बताते हैं As slowly, quickly, loudly or well जैसे धीरे से, slowly यानि धीरे से फटा फट, शोर करके या अच्छे से तो adverbs नाम में ही हम देख सकते है add verbs यानि verbs में कुछ add करते हैं ये शब्द verbs यानि क्रिया और ये उन में कुछ add करते हैं यहां बताते हैं कि क्रिया कैसे हो रही है तो इसलिए इनको adverbs कहा जाते हैं तो चलिए अब adverbs के बारे में थोड़ा डीटेल में देख लेते हैं adverbs को हिंदी में क्रिया विशेशन कहा जाते हैं वो क्रिया विशेशन या किसी और क्रिया विशेशन का वर्णन करने वाला शब्द है तो चलिए कुछ उधारन देख लेते हैं तो पहला उधारन He ran quickly यानि वो तेजी से भागा तो ये quickly शब्द हमें वो कैसे भागा वो बताता है तो quickly भागने का कुछ वर्णन करता है कैसे भागा फटाफट भागा जिसलिए quickly एक adverb है वैसे अब दूसरा उधारन तो पिजज़ा वस तू हॉट तो इट यानि पिज़ा इतना गरम था कि हम उसे खा नहीं पाते है तो इसमें ये हॉट जो शब्द है वो पिज़ा का वर्णन कर रहा है और पिज़ा क्या है नाउन तो नाउन का वर्णन करने वाले शब्द क्या है adjective यानि होट यहाँ पे एक adjective है या विशेशन है और ये टू शब्द है यानि बहुत वो होट का वर्णन कर रहा है बहुत गरम वो गरम का वर्णन कर रहा है तो यहाँ पे ये टू शब्द किसी विशेशन का वर्णन कर रहा है तो देखिए उपर परिभाशा में क्रिया विशेशन या किसी और क्रिया विशेशन का वर्णन करने वाला शब्द तो इसलिए क्योंकि ये टू एक विशेशन का वर्णन कर रहा है यह भी एक क्रिया विशेशन है और तीसरा उधारण जोस ग्रैंड मदर ड्राइवस वेरी स्लोली यानि जो की दादी बहुत धीरे गाड़ी चलाती है अब यहाँ स्लोली यानि धीरे से वो एक क्रिया विशेशन है क्यों? क्योंके वो एक क्रिया का वर्णन कर रहा है और क्रिया कौनती है? गाड़ी चलाना, ड्राइव करना तो स्लोली एक क्रिया विशेशन है अब यह वेरी शब्द जो है वो हमें स्लोली के बारे में कुछ बताता है जैसे वेरी यानि बहुत तो वेरी स्लोली यानि बहुत धीरे से तो व्यारी एक ऐसा शब्द है जो एक क्रिया विशेशन का वर्णन कर रहा है तो इस उधारन में जो क्रिया विशेशन है वो किसी और क्रिया विशेशन का वर्णन कर रहा है तो उधार परिभाशा में देखिए कि क्रिया विशेशन या किसी और क्रिया विशेशन का वर्णन करता है तो हमने तीनों उधारन देख लिए पहले उधारन का क्रिया विशेशन किसी क्रिया का वर्णन कर रहा था तो हमने क्रिया विशिशनों के बारे में तो कुछ जान लिया, अब आगे बढ़ते हैं. अब आगे की पंक्तियों में लिखा है, Conjunctions join the words together, as men and women, wind or weather. Conjunctions join the words together का आर्थ है, Conjunctions शब्दों को जोडते हैं, as, जैसे, men and women, wind or weather. तो चलिए हम Conjunctions के बारे में कुछ डीटेल में पढ़ते हैं. Conjunctions को हिंदी में सही ओजग कहा जाता है, और उसका अर्थ होता है, शब्द या वाक्य जोडने वाला शब्द. तो यहां Conjunctions के बहुत सारे उधारन दिये हैं, जैसे since, yet, but, because, for, however, and. तो चलिए कुछ उधारन देख लेते हैं. तो पहला उधारन, Ram and Shyam are brothers. तो यहां and शब्द जो है, वो Ram और Shyam शब्दों को जोड रहा है. तो इसलिए वह एक सही ओजग है. दूसरा उधारन, elephant is big, but dinosaur is even bigger. तो यहां एक वाक्या है, elephant is big, और दूसरा वाक्या है, dinosaur is even bigger. और यह but शब्द जो है, वो इन दो वाक्यों को जोड रहा है. तो but यहां पर हुआ एक conjunction. तो elephant is big, यानि elephant बड़ा है, dinosaur is even bigger, यानि dinosaur और भी बड़ा है. यह दो अलग-अलग वाक्या है, और इनको जोडने वाला शब्द जो but है, वो एक conjunction है. अब आगे बढ़ते हैं. इसका अर्थ है, प्रेपोजिशन नाउन के पहले आता है. As in or through a door. यहां in or through, प्रेपोजिशन के उधारण है. डोर यानि दर्वाजा. तो in a door, यानि दर्वाजे के अंदर. और through a door, यानि दर्वाजे से. चलिए अब प्रेपोजिशन के बारे में थोड़ी और जानकारी हासिल करते हैं. प्रेपोजिशन को हिंदी में विभक्ती कहा जाता है और उसकी परीभाशा है वे शब्द या शब्दों का समूह जो आम तोर पर किसी नाउन या प्रोनाउन के पहले स्थित किया जाता है और वह प्रेपोजिशन उस नाउन या प्रोनाउन का संबंध किसी दूसरे शब्द स प्रदर्शित करता है, तो चलिए कुछ उधारन देखते हैं, तो यहां आपके सामने स्क्रीन पे एक बॉल और एक बकसे को अलग-अलग स्थितियों में रखा गया है, अगर मैं इन स्थितियों का वर्णन करते हुए हिंदी में कुछ वाक्य लिखू, तो पहली स्थिति के ल लिखूँगा, बॉल बकसे के ऊपर है, तीसरी के लिखूँगा, बॉल बकसे के नीचे है, वगरा-वगरा, तो यह सब शब्द, अंदर, उपर, नीचे, यह बॉल और बकसे के बीच एक संबंध दर्शाते हैं, और इन ही शब्दों को जब मैं अंगरेजी में तो उन्हें preposition कहा जाता है तो चलिए इन वाक्यों को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं वह दिखते हैं तो पहली चार स्थितियों का वर्णन करने वाले अंग्रेजी वाक्य आपको स्क्रीन पे दिख रहे है Ball is in the box यानि ball box के अंदर है जो पहली स्थिति में हो रहा है वैसे ही ball is on the box यानि ball box के उपर है ball is under the box यानि ball box के नीचे है और ball is behind the box यानि ball box के पीछे है तो वैसे ही preposition का यूज करके आप हर स्थिति के लिए एक वाक्य बना सकते है यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि box एक noun है और हर preposition noun के पहले आ रहा है और वो box का संबन्द किसी और शब्द के साथ जो इस case में ball है उसके साथ दिखा रहा है तो अब prepositions के बारे में तो हम जान लिया अब आगे बढ़ते है The interjection shows surprise As oh how pretty Oh how wise यानि interjection एक ऐसा शब्द है जो हमारे भाव व्यक्त करता है जैसे Oh how pretty Oh how wise यहाँ ओ एक ऐसा शब्द है जो हमारे भाव को व्यक्त करता है और How pretty यानि कितना सुंदर है और वैसे ही How wise यानि कितना बुद्धी शाली है तो चलिए interjection के बारे में कुछ और डीटेल में पढ़ते है तो interjection को हिंदी में विस्मयादी बोधक कहा जाता है और इसका अर्थ है भावना व्यक्त करने वाला शब्द तो कुछ उधारन देखते है Hey Ouch Oh Damn Hurray Wow यह सब शब्द हमारे भाव व्यक्त करते है और यह सब interjections है तो वाक्य में इसके उधारन देखते है Hurray We won the match यानि Hurray हम match जीत गए Ouch The milk is hot यानि Ouch दूद गरम है यानि सोचिए कि आपने गरम दूद के पतीले को हाथ लगाया तो आप के बोलेगे Ouch दूद गरम है या Wow This painting is beautiful यानि Wow यह painting काफी सुन्दर है तो अब आपको interjection की भी थोड़ी बहुत जानकरी तो मिल गई है तो अब आगे बढ़ते है तो इस कविता की आखरी पंक्तियों में लिखा है The whole are called 8 parts of speech which reading, writing, speaking, teach The whole are called 8 parts of speech का मतलब है इन सब को मिला के 8 parts of speech कहा जाता है which reading, writing, speaking, teach यानि जो हमें पढ़ना, लिखना और बोलना सिखाते है Reading यानि पढ़ना, writing यानि लिखना और speaking यानि बोलना तो आज के lecture में हमने parts of speech देखे चलिए अब एक उधारन देखते है अब मैं आपके सामने एक वाक्य प्रस्तुत करूँगा और हम लोग साथ मिलके उस वाक्य में हलग-अलग parts of speech को ढूण निकालेंगे तो इस वाक्य में लिखा है ये सच्चिन बैटेड वेरी नाइसली एंड ही गेव ब्रिलियंट परफॉर्मेंस ऑन दे फील्ड तो हेल्प इंडिया प्रोग्रेस इन दो वर्ल्ड काप इसका अर्थ है ये सच्चिन ने बहुत बढ़िया बल्लेबाजी की और उन्होंने मैदान पर अध्बुत प्रदर्शन दिया जिससे इंडिया को वर्ल्ड काप में आगे बढ़ने में मदद मिली तो चलिए हब हम इस वाक्य में पार्ट्स ओफ स्पीच को ढूंगते हैं तो सबसे पहले पहले शब्द से शुरू करते हैं तो ये एक ऐसा शब्द है जिससे भाव प्रकट होते हैं तो आपने शाय दनुमान लगा लिया होगा कि यह एक विस्मयादी बोधक शब्द है या इंटर्जेक्शन है तो ये हुआ एक इंटर्जेक्शन अब अगले शब्द पे जाते हैं सच्चिन सच्चिन किसी व्यक्ति का नाम है और याद कीजिए कि किसी भी वस्तु व्यक्ति या जगे के नाम को नाउन कहा जाता है तो इसलिए सच्चिन एक नाउन हुआ अब आते हैं अगले शब्द पे जो है बैटड बैटड यानि बल्ले बाजी करी तो यह शब से क्रिया का बोध होता है तो इसलिए यह हूँ ये क्रिया यानि English में Verb अब देखते हैं Very ब्यरी यानि बहुत तो यह शब किसका वर्णन कर रहा है यह शब nicely का वर्णन कर रहा है nicely का अर्थ है अच्छे से तो very nicely यानि बहुत अच्छे से अब nicely किसका वर्णन कर रहा है बहुत अच्छे से क्या हुआ बहुत अच्छे से सच्चिन ने बल्ले बाजी की तो nicely शब्द batted का वर्णन कर रहा है या बल्ले बाजी करने का वर्णन कर रहा है बल्ले बाजी कैसे हुई बहुत अच्छे से हुई तो बैटेड एक क्रिया है और नाइसली उसका वर्णन कर रहा है तो वह हुआ एक क्रिया विशेशन वैसे ही very nicely का वर्णन कर रहा है या very किसी और क्रिया विशेशन का वर्णन कर रहा है तो वह भी हुआ एक क्रिया विशेशन याद कीजिए कि एक kriya vishetion, किसी kriya vishetion या किसी और kriya vishetion का pardon करता है तो very और nice दोनों हुए kriya vishetion अब जलते हैं अगले शब्द पे जो है and याद कीजिए कि conjunction के उधारणों में मैंने कहा था कि and भी एक conjunction है लेकिन अगर आपको वह याद नहीं होता फिर भी आप इस वाक्या को देखके पता लगा सकते थे कि AND भी एक conjunction है कैसे? AND के पहले वाल शब्द देखिये यह सर्चिन बैटेड वेरी नाइसली यानि यह सर्चिन ने बहुत अच्छे से बले बाजी की यह अपने आप में एक वाक्या है वैसे ही AND के बाद वाले शब्द देखिये He gave a brilliant performance on the field to help India progress in the World Cup यानि उसने मैदान पे एक अधुबुत प्रदर्शन दिया जिसकी वज़े से इंडिया को World Cup में आगे बढ़ने में मदद मिली यह भी अपने आप में एक वाक्या है तो AND शब्द यहाँ पे दो वाक्यों को जोड़ रहा है इसलिए AND हुआ एक conjunction चलिए अब अगले शब्द को देखते है जो है He जब मैं He बोलता हूँ तब मैं सच्चिन की बात कर रहा हूँ या ही शब्द एक ऐसा शब्द है जो सच्चिन की जग़ ले रहा है तो ही शब्द एक ऐसा शब्द हुआ जो एक नाउन की जग़ ले रहा है इसलिए वह हुआ एक प्रोनाउन याद कीजे के प्रोनाउन के उधारनों में भी मैंने कहा था कि ही एक प्रोनाउन है तो अब ही हुआ एक प्रोनौम, अब अगला शब्द है गेव यानि दिया, तो यह भी एक क्रिया है, उसके बाद वाला शब्द है A, जो एक आर्टिकल है, और आर्टिकल्स के बारे में हम आजए पढ़ेंगे, उसके बाद वाला शब्द है ब्रिलियंट, यानि लाजवाब या अद्बुद तो ब्रिलियंट किसका वर्णन कर रहा है क्या चीज लाजवाब है ब्रिलियंट के बाद वाला शब्द है परफॉर्मेंस यानि प्रदर्शन तो ब्रिलियंट परफॉर्मेंस यानि अद्बुद प्रदर्शन या लाजवाब प्रदर्शन और प्रदर्शन एक noun है या संग्या है तो ब्रिलियंट एक ऐसा शब्द है जो किसी noun का वर्णन कर रहा है तो वह हो गया एक विशेशन तो ब्रिलियंट हुआ एक adjective उसके बाद वाला शब्द है performance जो हमने पहले ही कह दिया है कि एक noun होता है उसके बाद वाला शब्द है on जो अगर आपको याद होगा तो हमने prepositions के उधारनों में देखा था तो on एक preposition है लेकिन अगर आपको याद नहीं होता तो आप कैसे पता लगाते कि on एक preposition है आप देख सकते हैं कि on के बाद है the field यानि मैदान तो on के बाद एक noun है मैदान एक noun है और on मैदान का संबंद किसी और शब्द के साथ दिखा रहा है कौन से शब्द के साथ performance के साथ प्रदर्शन के साथ performance on the field यानि मैदान पे प्रदर्शन तो on एक noun के पहले आ रहा है और वह उस noun का संबंद किसी और शब्द के साथ दिखा रहा है तो इसलिए वह हुआ एक preposition अब on के बाद वाला शब्द है धो जो एक article है जिसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे फिर है field यानि मैदान तो वह एक noun हुआ फिर to help यह एक ऐसा शब्दों का समूह है जिसे infinitive कहा जाता है और इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे फिर India यानि भारत तो यह एक noun है तो क्योंकि यह किसी देश का नाम है फिर progress यानि आगे बढ़ना तो यह एक क्रिया है तो यह एक verb हुआ फिर in वापस एक preposition याद यह हमने prepositions के उधारणों में पढ़ा था इसके बारे में फिर धो वापस एक article जो हम आगे पढ़ेंगे फिर world वापस एक noun world यानि दुनिया और cup वापस एक noun तो आज के lecture में हमने parts of speech के बारे में पढ़ा है चलिए अब कुछ विविद बाते करते हैं तो lecture 1 की विविद बा तो आठ के lecture में हम देखेंगे किसी को रास्ता हम अंग्रेजी में कैसे बताते हैं बहुत बार ऐसा होता है कि रहा चलते कोई आके हमें पूछ लेता है भाई या इस जगह का रास्ता बता दो तो अगर वह हिंदी में पूछता है तो ठीक है हम हिंदी में जवाब दे सकते है लेकिन अगर इसने आपको इंग्लिश में पूछा तो आप उसका जवाब कैसे देंगे तो चलिए देखते हैं तो अगर आपको किसी को बोलना है कि सीधे जाओ तो आप कहेंगे गो स्ट्रेट फिर आपको बोलना है कि बाय मुडिये तो आप बोलेंगे टर्न लिफ्ट या टेक लिफ्ट टर्न फिर अगर आपको बोलना है कि दाय मुडिये तो आप बोलेंगे टर्न राइट या टेक राइट टर्न और अगर आपको किसी को बोलना है कि यू टर्न ले लो तो आप बोलेंगे टेक यू टर्न तो अब आप किसी को रास्ता बता सकते हैं तो आपको कि किसी को बोलना है पहले सीधे जाईए फिर दायम उड़िए और फिर यूटर लीजिए तो अब बोलेंगे गो स्ट्रेट देन टर्न राइट देन टेक यूटर्न